नमस्कार दोस्तों, Career Point यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको विज्ञान के टॉप हंड्रेड क्वेश्चन कराने वाले हैं। तो इस वीडियो को बगैर स्किप किए हुए पूरा लास्ट तक लगाइए और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दें ताकि आपके जितने भी डाउट हैं वो साथ साथ क्लियर होते चलें। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने सभी दोस्तों को शेयर करना। पीडीएफ के लिए नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, तो, तो जहां पर आपको पीडीएफ मिलेगा, तो टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लें और सभी दोस्त वीडियो को अपने सभी दोस्तों को शेयर जरूर करें। तो चलिएगा दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए देखिएगा फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा रोग वैक्सीन द्वारा नहीं रोका जा सकता? इनमें से कौन सा ऐसा रोग है जो वैक्सीन के द्वारा नहीं रोका जा सकता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कुकर खांसी। याद रखिए दोस्तों, चेचक, पोलियो, मधुमेह, इन सभी रोग को वैक्सीन के द्वारा रोका जा सकता है, लेकिन कुकर खांसी को वैक्सीन के द्वारा नहीं रोका जा सकता है। ऑप्शन ए आपका कुकर खांसी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पॉन्डिलाइटिस नामक रोग किस अंग को प्रभावित करता है? स्पॉन्डिलाइटिस नामक रोग किस अंग को प्रभावित करता है? तो याद रखना मस्तिष्क गुहा को। किसको? मस्तिष्क गुहा को प्रभावित करता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, वॉशिंग सोडा, धोने का सोडा क्या है? वॉशिंग सोडा या धोने का सोडा क्या है? तो याद रखिए दोस्तों सोडियम कार्बोनेट। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी सोडियम कार्बोनेट आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभाव्य यूनिट क्या होता है? रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभाव्य यूनिट क्या होता है? तो याद रखिए दोस्तों परमाणु होता है। ऑप्शन ए आपका परमाणु राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, फोटोग्राफी के उपयोगी हाइपो रासायनिक रूप से क्या है? हाइपो रासायनिक रूप से क्या है? सिल्वर नाइट्रेट है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, सिल्वर नाइट्रेट। नेक्स्ट देखिए, मरकत निम्न से बनाया जाता है। मरकत किससे बनाया जाता है? तो याद रखना बेरिलियम से। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। याद रखना मरकत को बेरिलियम से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी कमी के कारण अरक्तता होती है? मेरे प्यारे दोस्तों हम आपको इस वीडियो के अंदर टॉप हंड्रेड क्वेश्चन कराने वाले हैं, तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर करें अपने सभी दोस्तों को। तो बताइएगा किसकी कमी के कारण अरक्तता होती है? तो राइट आंसर होगा लोहा, आयरन। लोहा हमें किससे प्राप्त होता है? हरी पत्तेदार सब्जियों से। और लोहा के लिए रासायनिक प्रतीक क्या होता है? एफ ई होता है। तो अरक्तता किससे होता है? लोहा की कमी से होता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, जल का शुद्ध रूप क्या है? जल का शुद्ध रूप क्या होता है? जल का शुद्ध रूप होता है वर्षा का जल। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। और जल का फॉर्मूला क्या होता है? एच टू ओ होता है। और याद रखना शुद्ध जल का पीएच मान क्या होता है? शुद्ध जल का पीएच मान होता है सात।
और जिसका भी पीएच मान सात हो वो क्या होगा? वो होगा उदासीन प्रकृति का। क्या होगा? उदासीन प्रकृति का होगा, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, नीली क्रांति किससे संबंधित है? नीली क्रांति किससे संबंधित है? तो याद रखना मत्स्य उद्योग से संबंधित है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नाइट्रोजन यौगिकरण के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया निम्न के जड़ में पाया जाता है। नाइट्रोजन यौगिकरण के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया किसकी जड़ में पाए जाते हैं? तो याद रखना सीबी पौधे की जड़ में। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा, सीबी पौधे की जड़ में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोहे का सबसे बहुल या प्रचुर स्रोत क्या होता है? लोहे का सबसे बहुल या प्रचुर स्रोत क्या होता है? तो याद रखिए हरी सब्जियां होती हैं। ऑप्शन बी आपका हरी सब्जियां राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, टेट्रा एथिलीन पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है? टेट्रा एथिलीन पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है? तो दोस्तों याद रखिए अपस्टोदी दर को बढ़ाने के लिए टेट्रा एथिलीन को पेट्रोल में मिलाया जाता है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे प्रचुर तत्व कौन सा है? मानव शरीर में सबसे प्रचुर तत्व कौन सा है? तो याद रखिए दोस्तों ऑक्सीजन है। ऑप्शन डी आपका ऑक्सीजन O two यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त का पीएच मान लगभग कितना होता है? मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। वहीं मानव यूरिन, मानव मूत्र का पीएच मान क्या होगा? 6 होता है, याद रखिए। और मानव ब्लड का पीएच मान क्या होगा? 7.4, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रक्रम द्वारा कपूर या कैम्फर को आसानी से शुद्ध किया जा सकता है? किस प्रक्रम के द्वारा कपूर या कैम्फर को आसानी से शुद्ध किया जा सकता है? तो याद रखना ऊर्ध्वपातन विधि के द्वारा। ऑप्शन ए ऊर्ध्वपातन विधि राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन का न्यूनतम प्रतिशत किसमें है? कार्बन का न्यूनतम प्रतिशत किसमें होता है? तो याद रखिए पिटुआ लोहा में होता है। ऑप्शन सी पिटुआ लोहा राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक आघात वर्ण्य धातु कौन सा है? सबसे अधिक मेलेबल धातु कौन सा है? तो याद रखना सोना गोल्ड सबसे अधिक मेलेबल होता है। सोना का रासायनिक प्रतीक AU होता है, वहीं लोहा के लिए रासायनिक प्रतीक Fe होता है, चांदी के लिए Ag रासायनिक प्रतीक होता है और प्लेटिनम के लिए PT होता है। तो सबसे अधिक मेलेबल सोना होता है। और दोस्तों याद रखना शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है। वहीं दोस्तों लैटिन भाषा का नाम क्या होगा? ओरम। गोल्ड का लैटिन भाषा का नाम ओरम होता है। तो याद रखना सबसे अधिक मेलेबल क्या है? गोल्ड। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में कौन सा तत्व नहीं पाया जाता है? रक्त में कौन सा तत्व नहीं होता है?
तो दोस्तों याद रखना क्रोमियम, लोहा होता है, तांबा भी होता है, कुछ मात्रा में मैग्नीशियम भी होता है, लेकिन क्रोमियम नहीं होता है। तो ऑप्शन डी आपका क्रोमियम है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू के अंकुर उपयोगी हैं। आलू के अंकुर किसके लिए उपयोगी है? तो याद रखना जनन के लिए। ऑप्शन सी जनन के लिए आलू के अंकुर उपयोगी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस पौधे में वृद्धि के सबसे कम जल की आवश्यकता होती है? किस पौधे की वृद्धि में सबसे कम जल की आवश्यकता होती है? तो याद रखना बबूल के पौधे में सबसे कम जल की आवश्यकता होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा बबूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबक के रूप में सामान्यतः किस धातु का उपयोग होता है? विद्युत चुंबक के रूप में सामान्यतः किस धातु का उपयोग होता है? तो याद रखना नरम लोहा, ऑप्शन बी नरम लोहा का प्रयोग किया जाता है। आप सब याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर गैस का प्रमुख अवयव क्या है? गोबर गैस का प्रमुख अवयव क्या है? Methane. Option A C H four methane आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए याद रखिए मीथेन। अगला क्वेश्चन है, आइसक्रीम में जिलेटिन क्यों मिलाया जाता है? आइसक्रीम में जिलेटिन को क्यों मिलाया जाता है? प्रशीतक को द्रुत करने हेतु मिलाया जाता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, प्रशीतक को द्रुत करने हेतु आइसक्रीम में जिलेटिन मिलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनाटॉमी विज्ञान की वह शाखा है जिसका संबंध है। एनाटॉमी विज्ञान की वह शाखा है जिसका संबंध है प्राणी एवं पौधों की रचना से। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, प्राणी एवं पौधों की रचना से संबंधित है, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिर्गी एक बीमारी है। मिर्गी किस अंग की बीमारी है? तो याद रखिए स्नायु प्रणाली की। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, मिर्गी स्नायु प्रणाली की बीमारी होती है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्टिग्मेटिज्म किसकी बीमारी होती है? किस अंग की बीमारी है एस्टिग्मेटिज्म? तो याद रखिए दोस्तों आंखों की बीमारी होती है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। दोस्तों आंखों में प्रतिबिंब कहां पर बनता है? रेटिना पर। याद रखना प्रतिबिंब आंखों में रेटिना पर बनता है और जो प्रतिबिंब बनेगा वो होगा वास्तविक उल्टा और आकार में छोटा होता है। और जो हिस्सा आंखों को दान दिया जाता है वो होता है क्या? कॉर्निया। वो क्या होता है? कॉर्निया हिस्सा होता है जो आंखों का हिस्सा दान में दिया जाता है, याद रखिए। तो एस्टिग्मेटिज्म आंखों की बीमारी होती है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? तो दोस्तों याद रखना राइट आंसर होगा ऑप्शन ए सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेलाकोनाइट किस धातु का खनिज है? मेलाकोनाइट किस धातु का खनिज है? तो याद रखना तांबा धातु का खनिज है। ऑप्शन ए तांबा कॉपर राइट आंसर होगा। तांबा के लिए रासायनिक प्रतीक Cu होते हैं, चांदी के लिए Ag रासायनिक प्रतीक है, मैग्नीशियम के लिए Mg होता है और लोहा के लिए Fe रासायनिक प्रतीक है। तो याद रखना मेलाकोनाइट तांबा धातु का खनिज होता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अम्ल का उपयोग सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है?
किस अम्ल का उपयोग है सीसा संचारक बैटरी में होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा, सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four आपका ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। और याद रखना दोस्तों, सल्फ्यूरिक अम्ल को रसायनों का राजा, केमिकल ऑफ किंग भी कहा जाता है और ऑयल ऑफ विट्रियोल भी कहा जाता है, आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में कितना लीटर रक्त होता है? मनुष्य के शरीर में कितना लीटर रक्त होता है? तो याद रखना दोस्तों छह लीटर, कहीं पर आपको मिलेगा पाँच से छह लीटर भी, तो याद रखना, ठीक है ना, पाँच से छह लीटर। तो ऑप्शन सी आपका अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन छह लीटर आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया किसके द्वारा किया गया? तो याद रखना फैराडे के द्वारा। ऑप्शन सी फैराडे आपका राइट आंसर होगा, आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूरॉन किसकी इकाई है? किस अंग की इकाई होती है न्यूरॉन? तो याद रखना तंत्रिका ऊतक की होती है। ऑप्शन डी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई? ब्लैक होल सिद्धांत की खोज किसके द्वारा की गई? Very very important question, right answer होगा option A S Chandrasekhar. Next question है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? ऑक्सीजन का परिवहन करना होता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। याद रखना हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य शरीर में क्या होता है? ऑक्सीजन का परिवहन करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियोधर्मी तत्व जिसका भारत में विशाल भंडार पाया जाता है वह कौन सा है? तो राइट आंसर होगा थोरियम। भारत में सबसे अधिक थोरियम पाया जाता है कहां पर? केरल के समुद्र तट पर पाया जाता है। याद रखना ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा थोरियम। अगला क्वेश्चन है, किसी मानव आंख की रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? किसी मानव आंख की रेटिना पर बना हुआ प्रतिबिंब कैसा होता है? तो याद रखना दोस्तों वास्तविक एवं उल्टा होता है और आकार में वस्तु से छोटा होता है। तो ऑप्शन बी आपका वास्तविक उल्टा और छोटा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में उपयोग किया गया प्रकाश संवेदी यौगिक क्या है? तो दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? Option C silver bromide. Photography में उपयोग किया गया प्रकाश संवेदी यौगिक क्या है? सिल्वर ब्रोमाइड है, आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, हमारे भोजन में संग्रहात्मक खाद्य पदार्थ क्या है? हमारे भोजन में संग्रहात्मक खाद्य पदार्थ क्या है? विटामिन एवं खनिज है। ऑप्शन सी विटामिन एवं खनिज राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राम वाले पदार्थ का तापमान एक डिग्री सेल्सियस बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं? आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहते हैं? विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। ऑप्शन ए आपका विशिष्ट ऊष्मा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल किसका मिश्रण है? पीतल किसका मिश्रण है? तो दोस्तों याद रखना तांबा और जस्ता, ऑप्शन सी तांबा और जस्ता का मिश्रण है पीतल, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, टांका या सोल्डर किसका मिश्रण है? टांका या सोल्डर किसका मिश्रण है? तो याद रखना सीसा और टीन का। टांका या सोल्डर सीसा और टीन का मिश्रण होता है। ऑप्शन डी आपका सीसा और टीन है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग होता है? सोडा वाटर बनाने के लिए किस गैस का प्रयोग होता है? CO2, carbon dioxide का प्रयोग किया जाता है। Option C CO2 carbon dioxide right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है वो क्या कहलाता है? वह उपकरण कौन सा है जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो दोस्तों याद रखना विद्युत मोटर, विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ऑप्शन बी आपका विद्युत मोटर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, गतिज ऊर्जा का व्यंजक क्या है? गतिज ऊर्जा का व्यंजक क्या होगा? तो राइट आंसर होगा one by two M V square. Option D one by two M V square right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रतिध्वनि किस कारण सुनी जाती है? प्रतिध्वनि किस कारण सुनी जाती है? तो याद रखिए ध्वनि तरंगों का परावर्तन के कारण। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। प्रतिध्वनि ध्वनि तरंगों के परावर्तन के कारण सुनी जाती है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, पानी से भरे एक बर्तन में बर्फ का एक टुकड़ा तैर रहा है, पूरी बर्फ पिघलने पर बर्तन का जल स्तर क्या होगा? बर्तन का जल स्तर क्या होगा दोस्तों? अपवर्तित रहेगा। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, दो समानांतर दर्पण के बीच धातु के एक गोले को रखा जाता है, इससे बने प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी? प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी? तो असंख्य, जिसको क्या कहते हैं? इन्फिनिटी भी कहते हैं। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, असंख्य, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, सार्स बीमारी में अक्षर ए किसको निरूपित करता है? दोस्तों सार्स का फुल फॉर्म होता है सीवियर एक्यूट रिस्पिरेटरी सिंड्रोम। फिर से बोल रहा हूं, सीवियर एक्यूट रिस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो ए का अर्थ क्या होगा? Acute. Option D right answer होगा, severe acute respiratory syndrome SARS बीमारी का फुल फॉर्म होता है और अक्षर ए एक्यूट को निरूपित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिप्थीरिया बीमारी प्रभावित करता है। डिप्थीरिया बीमारी किसको प्रभावित करता है? गले को। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, डिप्थीरिया बीमारी गले को प्रभावित करती है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है, सरल यांत्रिक लाभ वाले लीवर में क्या होते हैं? सरल यांत्रिक वाले लाभ वाले लीवर में क्या होता है? तो याद रखिए प्रयास और फलक्रम के बीच भार होता है। ऑप्शन बी आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? कौन से रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो याद रखना लाल का सबसे अधिक होता है और सबसे कम होता है बैंगनी का। तो ऑप्शन ए रेड कलर आपका राइट आंसर होगा, आप लोग रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? तो याद रखना 0.001 mm के बराबर होता है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सभी गैसें शून्य आयतन प्राप्त करती हैं जब तापक्रम घटाया जाता है। कितना तापक्रम घटाने पर सभी गैस जो होंगी वो शून्य आयतन प्राप्त करेंगी? तो राइट आंसर होगा minus two seventy three degree Celsius कम करने पर। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसिड अम्ल बदलता है। एसिड किसको बदलता है? तो दोस्तों याद रखना नीले लिटमस को लाल में एसिड बदलता है। ऑप्शन ए आपका होगा नीले लिटमस को लाल में। अगला क्वेश्चन है, चीनी के घोल में तापक्रम बढ़ाने पर चीनी की विलेयता क्या होगी? चीनी के घोल में तापक्रम बढ़ाने पर चीनी की विलेयता क्या होगी? विलेयता बढ़ेगी, इंक्रीज होगी। याद रखना चीनी के घोल में तापक्रम बढ़ाने पर चीनी की विलेयता इंक्रीज होती है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन का शुद्धतम रूप कौन सा है? कार्बन का शुद्धतम रूप कौन सा है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन देखिए, राइट आंसर होगा हीरा। अगर आपसे बोले कार्बन का ठोस रूप कौन सा है तो भी लगाना क्या? हीरा लगाना। और अगर आपसे बोले सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है तो भी आप लोग क्या लगाएंगे? हीरा। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। याद रखना कार्बन का शुद्धतम रूप हीरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कार्बनिक यौगिक में मौजूद रहता है? कौन सा तत्व कार्बनिक यौगिक में मौजूद रहता है? तो याद रखना कार्बन रहता है। Option A carbon right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी गैस का आवरण सूर्य से निकली पराबैंगनी विकिरण को अवशोषित करता है? कौन सी गैस का आवरण सूर्य से निकली पराबैंगनी विकिरण को अवशोषित करता है? तो याद रखना ओजोन। ऑप्शन ए आपका होगा ओजोन लेयर सूर्य से निकली पराबैंगनी विकिरण को अवशोषित करता है। और याद रखना ओजोन लेयर में जो गैस होती है वो होती है केवल और केवल ऑक्सीजन गैस होती है। एग्जाम में आ, आ, आ भी चुका है कि ओजोन में कौन सी गैस होती है, तो याद रखना केवल ऑक्सीजन गैस होती है। अगला क्वेश्चन है, मायोपिक आंख किसके प्रयोग द्वारा ठीक की जा सकती है? मायोपिक आंख किसके प्रयोग द्वारा ठीक की जा सकती है? तो याद रखेंगे अवतल लेंस के प्रयोग के द्वारा। ऑप्शन ए अवतल लेंस राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर की भाषा में कंपाइलर क्या होते हैं? कंप्यूटर की भाषा में कंपाइलर क्या होता है? तो याद रखेंगे उच्च स्तरीय भाषा के मशीन स्तरीय भाषा में रूपांतरण करने का प्रोग्राम कंपाइलर कहलाता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ए डब्ल्यू ए सी एस का पूर्ण रूप क्या है? ए डब्ल्यू ए सी एस का पूर्ण रूप क्या है? तो याद रखना airborne warning and control system. Option B airborne warning and control system right answer होगा ऑप्शन बी, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो फ्लोपी ड्राइव नहीं है। ऑप्शन ए आपका फ्लोपी ड्राइव राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य संगठक क्या है? पोर्टलैंड सीमेंट का मुख्य संघटक क्या है? तो याद रखेंगे चूना, सिलिका, एल्यूमिना और मैग्नीशिया। ऑप्शन सी चूना, सिलिका, एल्यूमिना और मैग्नीशिया। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में पिक्चर के रूप में किसका प्रयोग होता है? फोटोग्राफी में पिक्चर के रूप में किसका प्रयोग होता है? तो याद रखिए sodium thiosulphate. Option A right answer होगा सोडियम थायोसल्फेट का प्रयोग फोटोग्राफी में पिक्चर के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेक्टिफायर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? रेक्टिफायर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो याद रखना एसी को डीसी में बदलने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग होता है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। एसी क्या है? अल्टरनेटिंग करंट। डीसी क्या है? डायरेक्ट करंट। तो अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में बदलने के लिए रेक्टिफायर का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो याद रखना दोस्तों विटामिन ए की कमी से। दोस्तों विटामिन ए हमें प्रचुर मात्रा में गाजर से प्राप्त होता है और विटामिन ए हमारे शरीर में संचित रहता है कहाँ पर? यकृत में रहता है और विटामिन ए की कमी से क्या होता है? रतौंधी। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिएगा फ्रेंड्स, स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम हो जाते हैं क्योंकि यह स्थिर पानी में मिट्टी का तेल डालने पर मच्छर कम हो जाते हैं क्योंकि दोस्तों लार्वा के सांस में बाधा डलता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में प्रयुक्त असेंबली भाषा है। कंप्यूटर में प्रयुक्त असेंबली भाषा क्या होती है? याद रखना केवल बाइनरी संख्याएं। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की बृहत्तम कोशिका क्या है? मानव शरीर की बृहत्तम कोशिका क्या होती है? तो याद रखना स्नायु कोशिका होती है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा स्नायु कोशिका। अगला क्वेश्चन है, वैद्युत अपघटन में कौन सा नियम लागू होता है? वैद्युत अपघटन में कौन सा नियम लागू होता है? तो याद रखना फैराडे नियम लागू होता है। ऑप्शन डी फैराडे नियम में राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक वोल्ट किसका इकाई है? इलेक्ट्रॉनिक वोल्ट किसका इकाई होता है? तो याद रखना ऊर्जा का। ऑप्शन सी ऊर्जा राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पृष्ठ तनाव की विमा क्या है? पृष्ठ तनाव की विमा क्या होती है? तो राइट आंसर होगा M T power minus two होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक लड़की झूले पर झूल रही है, यदि वह खड़ी हो जाए तो झूलने का आवर्त काल क्या होगा? झूलने का आवर्त काल क्या होगा? घट जाएगा। याद रखना ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। झूलने का आवर्त काल क्या होगा? घट जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? 46% होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। यूरिया में नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को N2 से रिप्रेजेंट किया जाता है, तो याद रखना नाइट्रोजन कितना होता है? 46% होता है। सबसे अधिक यूरिया किसमें मिलता है? मानव मूत्र में, मानव यूरिन में मिलता है। और मानव मूत्र का पीएच मान क्या है? 6 होता है, आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, कुत्ता में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? जो डॉग्स होते हैं ना, कुत्ते होते हैं, इनके अंदर गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो याद रखना 78। और मानव में, मनुष्य के अंदर 46 होती है। याद रखना मनुष्य में 46 और डॉग्स में कितनी? 78 होते हैं, याद रखना। और मनुष्य में पेयर्स में 23 होती हैं, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, पारे का प्रतिरोध शून्य कितने केल्विन ताप पर होता है? पारे का प्रतिरोध शून्य कितने टेम्परेचर पर होता है? तो याद रखिए 4 केल्विन टेम्परेचर, ऑप्शन सी 4 केल्विन राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मेथेनॉल को कहते हैं, मेथेनॉल को क्या कहते हैं? तो याद रखना वुड अल्कोहल कहते हैं, option C wood alcohol right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, साधारण लोलक के समय को दुगना करने के लिए धागे की लंबाई क्या होगी? साधारण लोलक के समय को दुगना करने के लिए धागे की लंबाई क्या होनी चाहिए? 4 गुनी होनी चाहिए, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रत्येक 1 डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने पर वायु में ध्वनि का वेग बढ़ता है, कितना बढ़ता है वायु में ध्वनि का वेग? दोस्तों राइट आंसर होगा 0.6 मीटर पर सेकंड बढ़ता है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मानक दाब है, मानक दाब क्या होता है? तो दोस्तों राइट आंसर होगा पारे का 760 M M, option B right answer होगा। मानक दाब क्या है? पारे का 760 एम एम होता है। अगला क्वेश्चन है, जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो क्या होगा? जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो क्या होगा? तरंग दैर्ध्य घटती है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। जब प्रकाश वायु से कांच में जाता है तो तरंग दैर्ध्य घटती है। अगला क्वेश्चन है, एस्कॉर्बिक एसिड किस विटामिन का नाम है? एस्कॉर्बिक एसिड किस विटामिन का नाम है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। विटामिन सी हमें खट्टे पदार्थों से प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है। अगर बात करें हमें सबसे अधिक किससे में मिलेगा तो याद रखना विटामिन सी सबसे अधिक आंवला से प्राप्त होता है। चलेगा फिर नेक्स्ट देखिए, ध्वनि किस रूप में यात्रा करती है? ध्वनि किस रूप में यात्रा करती है? तो याद रखेंगे अनुदैर्ध्य तरंग के रूप में यात्रा करती है, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सोनार मुख्यतः उपयोग किया जाता है, सोनार का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो याद रखना दोस्तों समुद्री यात्रियों के द्वारा किया जाता है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा समुद्री यात्री। अगला क्वेश्चन है, सूर्य में नाभिकीय ईंधन क्या होता है? सूर्य में नाभिकीय ईंधन क्या होता है? हीलियम होता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। याद रखना दोस्तों, हाइड्रोजन तो होता है सबसे अधिक, लेकिन प्यारे दोस्तों याद रखना अगर बात करें हम नाभिकीय ईंधन की तो क्या होगा? हीलियम। तो ऑप्शन ए हीलियम आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो याद रखना दोस्तों अग्नाशय होती है। ऑप्शन डी अग्नाशय शरीर की द्वितीय सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगला क्वेश्चन है, नेत्रगोल किस सेट द्वारा चालित होता है? नेत्रगोलक किस सेट द्वारा चालित होता है? तो याद रखना छह मांसपेशियों के सेट द्वारा नेत्र गोलक चालित होता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व क्या होते हैं? सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व क्या होता है? तो याद रखना हाइड्रोजन होता है। ऑप्शन ए हाइड्रोजन है राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण को किस रूप में परिभाषित किया गया है? ऑक्सीकरण को किस रूप में परिभाषित किया गया है? तो याद रखना इलेक्ट्रॉनों की हानि के रूप में। किसके रूप में? इलेक्ट्रॉनों की हानि के रूप में ऑक्सीकरण को परिभाषित किया गया है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अम्ल का स्वाद है। अम्ल का स्वाद कैसा होता है? स्वाद में कैसा होता है अम्ल? खट्टा होता है। ऑप्शन बी आपका सही होगा, खट्टा होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? डिस्टेंस की, दूरी की। ऑप्शन ए आपका दूरी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक जूल किसके बराबर होता है? आप बताएंगे एक जूल किसके बराबर होता है? तो याद रखना टेन पावर सेवन अर्ग के बराबर होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पिंड का भार शून्य नहीं होगा। पिंड का भार शून्य नहीं होगा क्या दोस्तों? कित कहां पर है? स्वतंत्र गिरने के दौरान। और शून्य कहां पर होगा? पृथ्वी के केंद्र पर, अंतर्ग्राहिक अंतरिक्ष में और किसी भी घर्षणहीन सतह पर, पर पिंड का भार शून्य होगा, लेकिन स्वतंत्र गिरने के दौरान पिंड का भार शून्य नहीं होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्षा की बूंदें किसके कारण से गोलाकार होती हैं? वर्षा की बूंदें किसके कारण से गोलाकार होती हैं? तो याद रखना पृष्ठ तनाव के कारण होती हैं। ऑप्शन ए पृष्ठ तनाव राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब बर्फ के टुकड़े पर दबाव बढ़ाया जाता है तो उसका गलनांक क्या होगा? तो गलनांक क्या होगा? तो दोस्तों याद रखना घट जाता है। बर्फ के टुकड़े पर दबाव बढ़ाया जाता है तो गलनांक डिक्रीज होता है। आप लोग याद रखेंगे ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, आग पकड़ने के लिए कौन सा फाइबर न्यूनतम प्रवृत्त होता है?
आग पकड़ने के लिए कौन सा फाइबर न्यूनतम प्रवृत्त होता है? तो याद रखना सूती होता है, ऑप्शन बी सूती राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, नॉन स्टिक रसोई के बर्तन पर किसकी परत होती है? नॉन स्टिक रसोई के बर्तन पर किसकी परत होती है? तो याद रखना टेफ्लॉन की परत लगी होती है, option C Teflon right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सी धातु नाइट्रिक अम्ल द्वारा प्रभावित नहीं होती है? कौन सी धातु नाइट्रिक अम्ल द्वारा प्रभावित नहीं होती है? तो याद रखना दोस्तों सोना, चांदी होता है, तांबा होता है, पारा भी प्रभावित होता है नाइट्रिक अम्ल के द्वारा, लेकिन सोना नहीं होगा। तो ऑप्शन बी गोल्ड है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसे भारी जल कहा जाता है? भारी जल का फॉर्मूला होता है दोस्तों डी टू ओ। क्या होता है? डी टू ओ होता है और रासायनिक नाम ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। डी टू ओ की खोज किसने की? भारी जल की। तो याद रखना एच सी यूरे के द्वारा की गई थी। और जो इसका प्रयोग होता है भारी जल का, वो नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक के रूप में, किसके रूप में? नाभिकीय रिएक्टरों में मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो याद रखना दोस्तों भारी जल का रासायनिक नाम ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है। अगला क्वेश्चन देखिए और इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन, लाफिंग गैस है। लाफिंग गैस है तो दोस्तों राइट आंसर होगा nitrous oxide, N two O nitrous oxide, option A आपका इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर होगा। तो दोस्तों आज का सेशन यहीं पर आपका कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम का लिंक दिया गया है तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें और पीडीएफ को ले लें। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली प्रत्येक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और प्यारे दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिएगा मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।